नमस्कार दोस्तों दोस्तों सिद्दर शुकला की मा ने बिग बॉस को एक emotional letter लिखा है सिद्दर शुकला की मा को भरोसा नहीं हो रहा है कि बिग बॉस की वज़े से उनके बेटे में इतना बड़ा बदलाव भी आ सकता है जा दोस्तों इसलिए ठनकीू कहने के लिए सिद्दर शुकला की मा ने बिग बॉस को एक emotional letter लिखा है सिद्दर शुकला की मा लिखते है की Dear Big boss मैं सिद्दर शुकला की माम आपको इ लेटर ठनकीू कहने के लिए लिख रही हूँ मुझे आपने मेरे ही बेटे के ऐसे कही पहलों से वाकिप करवाया है जिने मैं अभी तक नहीं जानती थी सेपसित से मिलवाइने के लिए थैंक्यू गोल रोटिया बनाना, चाय बनाना, एक्स बनाना, वेजेटेबल कट करना बरतन दोना कभी-कभी यकिन नहीं होता है कि ये सब मेरा ही बेटा कर पा रहा है गर में सबसे छोटा होने के कारण सीध हमेक्षा प्रोटेक्टल रहा है जब कभी-भी सीध बिमार होता था, वो मुझे एक पल के लिए भी छोड़ता नहीं था पर आप वो इतना ज़्यादा बिमार पड़ा तो मैं उसके साथ नहीं थी डिपिकल था, बट टब बोट अस सम्थिंग इतने चैलेंजिंग एन्वारिमेंट में इतना बिमार होते हुए भी उसने हिम्मत नहीं हारी ये मुझे आपने उसके इनर स्टेंड का एक नया पहिलू दिखाया बेबी हॉस में रहकर उसने कहीं चीजों को नजर अंदाज करना सीख लिया है और ज़्यादा पेशेंस होना आपके घर ने उसे सिखा दिया I know that his friend matter lot of him बटो इस कदर आपने पहले उने रखता है ये गर्व जो मैं महसूस कर रही हूँ उसके लिए थैंक्यू Lastly थैंक्यू कि आपके वज़े से इतने सारे लोगों का प्यार सितार के रूप में उसे मिला इतने लोग अपना प्यार good wishes और समय उसे दे रहे है पता नहीं सित इतना सारा प्यार उने कैसे लोटा पाएगा अब मैं बेसबरे से फिनाले पे सित से मिलने का इंतजार कर रही हूँ और आप सब का प्यार रहा तो ट्रॉपिक के साथ मिलूँगी थैंक्यू बिग बॉस जहां दोस्तो इतना emotional लेटर बिग बॉस के लिए सिदार्थ की मा ने लिका है दोस्तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब सिदार्थ की मा घर में आये थी तब सिदार्था और उनके बीच में जो प्यारा सा रिष्टा है हम सब ने देखा था कि सिदार्थ की मा सिदार्थ से बहुत ज़्यादा प्यार करती है और कहें न कहें आपने बेटे में इतना सारा अगर बदलाव कोई भी मा देखती है और जिसकी वज़े से अपने बेटे में अच्छे बदलाव हुए है उन बदलाओ को देखे उस मा का मन करता होगा कि उस वेक्ति को उस वजो को मैं थैंक्यू बोलू जिसकी वजब से मेरा बेटा इतना बदल गया इसलिए मुझे लगता है सिद्दार्थ की माने बिगपस को इस तरह का लेटर लिखा दोस्तों सिद्दार्थ की मा के लेटर के बारे में आपका क्या कहना है आप ज़रूर बताए मुझे नीचे कमेंट में पिलाल अभे के वीडियो में इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक केजै शेयर केजै और सब्सक्राइब केजै मेरे चैनल को क्योंकि मैं आपके लिए इस तरह के वीडियो लाता रेता हुँ फिलाल इतना ही भरत मता की जै